जय श्री श्याम। सभी को जन्माष्टमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज मैं लाई हूँ कान्हा को भोग लगाने के लिए मेवा पाक की रेसिपी, जिसको मैंने कुछ अलग तरीके से बनाया है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा तरीका अच्छा लगेगा और अब की बार आप ये ज़रूर ट्राई करेंगे। और अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को शेयर, सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करिएगा और वीडियो को एंड तक देखिएगा ज़रूर। मेवा पाक बनाने के लिए सबसे पहले मैं लूँगी टू टेबल स्पून देसी घी। अब जब घी हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा फिर मैं इसमें ऐड करूँगी यहाँ पे वन फोर्थ कप यहाँ पे काजू और इसको अच्छे से मैं यहाँ पे सौटे करूँगी और लाइट पिंक होने तक इसको मैं अच्छे से सेकूँगी। और जब हमारा लाइट पिंक हो जाएगा तब मैं अपने काजू को बाहर निकाल लूँगी। अब जब काजू हमारे अच्छे से सारे सिक जाएंगे फिर हम यहाँ पे वन फोर्थ कप ही यहाँ पे हम बादाम लेंगे और इसको भी हम अच्छे से सेक लेंगे। और देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे बादाम जो है जब हम देसी घी में सेकेंगे ना बढ़िया से ये फूल जाएंगे। अब देखिए बादाम भी हमारे अच्छे से सेक गए। अब इसको भी मैं बाहर निकाल लूँगी। अब जो हमारा घी ये बचा है ना, अब सेम उसी में मैं यहाँ पे ऐड करूँगी किशमिश। आप चाहे तो आप ड्राई फ्रूट्स अपने चॉइस के भी ऐड कर सकते हैं या फिर कोई स्किप भी कर सकते हैं। अब मैंने देखिए यहाँ पे किशमिश ऐड करी और किशमिश भी हमारी अच्छे से फूल गई है। अब मैं इसको भी बाहर निकाल लूँगी। अब फ्रेंड्स मैंने ऐड किया यहाँ पे वन फोर्थ कप ही गोंद, जो खाने वाला गोंद होता है ना, बस वो मैंने इसी सेम मैंने जो टू टेबल स्पून देसी घी लिया था उसी में मैं सारा ड्राई फ्रूट्स अच्छे से अपना सेक रही हूँ। अब देखिए मैंने अपना गोंद भी अच्छे से सेक लिया है। अब मैं इसको ठंडा होने के लिए अलग रख दूँगी। अब मैं एक टेबल स्पून देसी घी और लूँगी। अब इसमें ऐड करूँगी मैं यहाँ पे वन कप लमसम यहाँ पे मखाना और मखाने को अच्छा सा क्रिस्पी होने तक हम इसको अच्छे से सेकेंगे। अब जब मखाने हमारे अच्छे से सेक जाएंगे तब मैं इसको बाहर निकाल लूँगी। और मखाने को भी मैंने यहाँ पे लो टू मीडियम गैस में ही सेका था। अब सेम कढ़ाई में मैं यहाँ पे वन कप डेसिकेटेड कोकोनट लूँगी और इसको भी अच्छे से सेकूँगी एकदम लाइट पिंक होने तक। अब हमारा जब अच्छे से कोकोनट पाउडर हमारा अच्छे से पिंक कलर का हो जाएगा फिर मैं इसको अलग एक प्लेट में अब निकाल लूँगी। और जो ड्राई फ्रूट्स हमने देसी घी में सौटे किए थे इनको मैं मिक्सर में डाल करके एक दरदरा पेस्ट पाउडर सा मैं बना लूँगी। और जो ये मेरा गोंद था इसको मैं कटोरी की हेल्प से इसको क्रश कर लूँगी और इसका भी एक अच्छा सा पाउडर मैं बना लूँगी। फ्रेंड्स ये ध्यान रखिएगा, यहाँ पे जो ड्राई फ्रूट्स हम मिक्सर में करेंगे ना तो इसको पल्स मोड पे करिएगा, क्योंकि एकदम पाउडर फॉर्म में भी हमको नहीं करना है, थोड़ा सा दरदरा तो बर्फ़ी का टेस्ट बढ़िया आता है। ये देखिए हमने गोंद भी सारा कटोरी की हेल्प से अच्छा सा क्रश कर लिया है। अब जो कोकोनट हमारा था वो भी देखिए बढ़िया सिक चुका है हमारा। अब इसमें मैं ऐड करूँगी यहाँ पे काजू, बादाम और मखाना जो हमने क्रश किया था, बस अब मैंने वो तीनों ऐड कर दिया। अब मैं ऐड करूँगी यहाँ पे किशमिश।
अब जो मैंने गोंद को क्रश किया था, अब मैं गोंद ऐड करूँगी। अब मैं सबको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब जब सब हमारा अच्छे से मिक्स हो जाएगा फिर हम चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। परफेक्ट मेवा पाक बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है उसकी चाशनी एकदम परफेक्ट होनी चाहिए। तो इसके लिए मैं ले रही हूँ यहाँ पे वन कप शुगर और उसी के कप का मेजरमेंट से हाफ कप यहाँ पे पानी ले रही हूँ। अब मैं गैस पे रख करके इसकी बस मैं एक बढ़िया सी चाशनी बनाऊँगी। फ्रेंड्स, मेवा पाक की ये जो हमारी रेसिपी आप एक बार बनाइए, फिर फ्रिज में आप स्टोर करके रखिए, आराम से दस दिन तक आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारी चाशनी जब तक बन रही है तो जब तक मैं क्या करूँगी, जिस ट्रे में मैं इसको सेट करूँगी ना उसमें ग्रीसिंग कर लूँगी। आप चाहे तो प्लेट में भी इसको सेट कर सकते हैं। अब देखिए, अब यहाँ पे एक तार मेरा आने लग गया है और अगर आपका एक तार आने लग जाए तो बस इस स्टेज में हम गैस की फ्लेम है उसको एकदम स्लो कर देंगे, एकदम स्लो। और इसमें मैंने अब ऐड किया थोड़ा सा यहाँ पे इलायची पाउडर और जो हमारा मिक्सचर था ड्राई फ्रूट्स का और कोकोनट का, अब बस धीरे धीरे डाल करके मैं इसको अच्छे से अब पूरा मिक्स कर लूँगी। फ्रेंड्स, आज का मेवा पाक मैंने बहुत ही कम घी में और बहुत ही हेल्दी पाक हमारा बन के रेडी होगा और इसको आप आराम से फ्रिज में स्टोर करके दस से पंद्रह दिन के लिए आप रख सकते हैं और जब मन हो इसको एंजॉय करिए। अब सेट करने के लिए फ्रेंड्स मैंने एक ट्रे में थोड़ी चिरौंजी, पिस्ता और थोड़े से बादाम को मैंने चॉप करके अच्छे से इसमें अच्छे से डाल दिया था। अब जो हमारा मिक्सचर था मेवा पाक का, अब मैं अच्छे से इसमें सेट कर दूँगी सारा। फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स को जैसे मैंने यहाँ पे देसी घी में सेका था, आप चाहें तो इसको फ्राई भी कर सकते हैं। अगर आप एकदम कम घी में बनाना चाहते हैं तो आप मेरे स्टाइल से भी बना सकते हैं और नहीं तो आप इसको फ्राई भी कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, जब ये हमारा अच्छे से सेट हो गया, फिर मैं क्या करूँगी, अपना हाथ में पानी लूँगी थोड़ा सा और फिर हाथ से ही मैं इसको अच्छे से सेट कर दूँगी, तभी एकदम बराबर लेवल में आ जाएगा। और फिर मैं इसको सेट होने के लिए मैंने इसको एक घंटे के लिए मैंने फ्रिज में रखा था। अगर आप रूम टेम्परेचर में रखें तो इसको दो से ढाई घंटे के लिए रूम टेम्परेचर में रखना है और मैंने फ्रिज में रखा था तो मैंने इसको बस एक घंटे के लिए फ्रिज में रखा। देखिए फ्रेंड्स, अब एक घंटे के बाद मैं इसको कट करके आपको दिखा रही हूँ, एकदम फाइन कट हो रहा है इसमें एकदम। देखिए हमारा जो मेवा पाक का जो पीस बन के रेडी हुआ है ना, वो एकदम परफेक्ट हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, देखने में भी एकदम परफेक्ट लग रहा है, बहुत सुंदर हमारा मेवा पाक बन के रेडी हुआ है। तो अब की बार जन्माष्टमी में लल्ला को भोग लगाने के लिए मेवा पाक एक बार बनाइएगा ज़रूर, देखिएगा कान्हा को बहुत पसंद आएगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप मेवा पाक में ड्राई फ्रूट्स अपनी पसंद का भी ऐड कर सकते हैं या फिर कोई स्किप भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप भी बना सकते हैं अपना हेल्दी मेवा पाक।
अब देखिए मैं आपको इसको कट करके दिखा रही हूँ। देखिए एकदम सॉफ्ट और अंदर से एकदम जूसी बनी है हमारी मेवा पाक की बर्फ़ी और एकदम परफेक्ट टेक्सचर आया है बिल्कुल। तो उम्मीद करती हूँ अब की बार जन्माष्टमी में आप हमारे ये मेवा पाक की रेसिपी बनाएंगे ज़रूर। और अगर आपको आज की मेरी मेवा पाक की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर, और मेरे चैनल को शेयर, सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करिएगा और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करिएगा फॉर नेक्स्ट नोटिफिकेशन। अब मिलती हूँ मैं नेक्स्ट रेसिपी के संग कुछ नए अंदाज में। जब तक के लिए thanks for watching and जय श्री श्याम।